टारगेट विद alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी सुपर टेट के विद्यार्थियों का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूँ। आज हम लोग संधि के बारे में चर्चा करेंगे, यानी विगत की जो कक्षाएँ थी वह हमने संधि के बारे में आपको बताया कि संधि किसे कहते हैं, किन शब्दों से मिलकर के बना हुआ है आदि आदि के बारे में हमने आपसे चर्चा किया। आज जो हमारी चर्चा होगी वह मैंने ये कहा था कि संधि तीन भागों में विभाजित है या तीन प्रकार की संधियाँ होती हैं। उसमें जो पहली संधि है उसे हम कहते हैं स्वर संधि कहते हैं, यानी हमने स्वर संधि के बारे में आपसे बताने के लिए कहा था। तो आइए आज चलते हैं संधि के प्रकार तीन, जो मैंने बताया था कि संधि तीन प्रकार की होती है, उसमें पहला जो प्रकार है उसे हम कहते हैं स्वर संधि कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं। अब पहली चीज मैंने ये भी बताया था कि अगर स्वर संधि है तो स्वर संधि इसका नाम क्यों पड़ता है और यह कितने भागों में विभक्त होता है या स्वर संधि के कितने प्रकार होते हैं। तो पहली चीज, अगर हम नाम पर बात करें तो स्वर संधि इसलिए नाम पड़ता है कि इसमें स्वर का ही मेल होता है, स्वर का ही मिलन होता है, स्वर का ही योग होता है, स्वर का ही जोड़ होता है। यानी हमारा जो भाग मेल का है, मैंने बताया था कि संधि में प्रथम भाग का अंतिम पद यानी अंतिम वर्ण और द्वितीय भाग का पहला वर्ण क्या करते हैं, आपस में मुलाकात करते हैं, आपस में मिलन करते हैं। तो इसमें जो मेल होगा वह दोनों पार्ट यानी दोनों भाग का जो वर्ण मेल होगा वह स्वर ही होगा, इसलिए इसे हम क्या कहेंगे, स्वर संधि कहेंगे। अब अगर दोनों पार्ट अगर स्वर संधि हैं, दोनों पार्ट अगर स्वर हैं तो स्वर संधि होगा। तो अब देखते हैं कि परिभाषाओं पर अगर बात करें, जैसे मान लीजिए कि अगर हम कोई शब्द लेते हैं, जैसे एक शब्द लिख देते हैं, अधिक शब्द लेते हैं, मान लीजिए मैंने शब्द लिया अधिक लिया, इससे अगर हम बात करें तो ज्यादा समझ में आ जाएगा। एक शब्द अधिक है और दूसरा शब्द भी क्या है, अधिक है, ठीक है। यानी ये दो शब्द है, एक अधिक शब्द और दूसरा शब्द भी अधिक है। अब इन दोनों को हमको क्या करना है, जोड़ना है। तो पहली चीज, करना क्या पड़ेगा आपको, इस पर मैंने ज़िक्र भी किया है कि ये जो प्रथम भाग है, इसका अंतिम वर्ण आपको देखना है। तो मैं आपको बताया था, अगर हर एक जैसे क है तो क का निर्माण कैसे हुआ है? क धन अ से हुआ है। इतना तो आप जानते ही हैं। हर एक व्यंजन स्वर से मिलकर के बना होता है, मैं इसके पहले भी बताया और विच्छेद करके भी हमने समझाया था। तो अब यहाँ पर क्या आ गया? क आ गया है तो इसने अपना अंतिम वर्ण ये त्याग करेगा। तो यहाँ से अगर मान लीजिए यह अंतिम वर्ण त्याग करेगा तो त्याग क्या करेगा? अ का त्याग करेगा। अगर ये अ का त्याग करता है तो इसके पास बचते कहां क्या है? जो बचे उसको आप उतार लीजिए। बचेगा क्या? अ और धी प्लस क्या बचेगा? क। क के नीचे हलंत लग जाएगा, यही तो होगा। अगर ये यहाँ से निकल जाएगा, इसको हटा देते हैं तो बचेगा क्या? आधा क। आधा क यहाँ से आप यहाँ उतार लीजिए एज इट इज. चलिए, अब यहाँ पर जो है आप धन की निशान लगाइए, चिन्ह लगाइए। अगर यह अंतिम वर्ण दिया तो ये क्या करेगा? अपना पहला वर्ण देगा, यही तो देगा पहला वर्ण। तो पहला वर्ण इसका क्या है? अ है। पहला वर्ण भी अ है। और बचा क्या? ये जो बचा इसको उतार लीजिए, बचेगा क्या? धिक बचेगा। यानी क्या बचा? धिक बचा। और धिक बचा तो धिक को उतार लीजिए। चलिए यहाँ पर आप ये देखिए कि अब ये जो है आपका जो संधि का निर्माण हो रहा है, कुछ भी करना नहीं है। इस अ और आ को क्या करेंगे? जोड़ देंगे। क्या करेंगे? जोड़ देंगे। तो जोड़ जब देंगे तो ये अ और आ मिलकर के क्या निर्माण करेगा? आ का निर्माण करेगा। किसका निर्माण करेगा? आ का। ठीक है, यह आ का निर्माण कर लेगा, यही तो निर्माण करेगा। अ धन अ मिलकर के क्या? आ का निर्माण करेगा। अब जब ये आ का निर्माण कर लिया तो यहाँ पर देखिए जो बचा एज इट इज उतार दीजिए, कुछ करना नहीं है। यहाँ से अ ले लीजिए, यहाँ से धी उतार दीजिए, धी, यहाँ ये क है और यह आ है, क में आ मिलेगा तो क्या हो जाएगा? का हो जाएगा। यह धी है, यह क्या है? धी है और क है। अब इसी को केवल आपको मिला देना है और जो शब्द बनेगा वही हो जाएगा। शब्द क्या बन गया? अधिकाधिक बन गया। यानी शब्द, नए शब्द का जो निर्माण हुआ अधिकाधिक हो गया।
ठीक है, अधिकाधिक हो गया। यह नए शब्द का निर्माण है। कोई आपको किसी सूत्र की आवश्यकता नहीं है, किसी फार्मूले की आवश्यकता नहीं है। आप जानते हैं और सीधा सीधा जिस चीज को आप जानिए, इसको कहते हैं देसी खाटी वाला सूत्र कह लीजिए, या जो आप कह लीजिए कि जो एक सिखाने की परंपरा। मैंने हमेशा आपसे जो बात किया वह बात किया, सुपर टेट में आप जब शिक्षक बनते हैं, प्राथमिक के जब शिक्षक बनते हैं तो आपको सिखाना है, बच्चों को समझाना है, सिखाना है। तो सिखाने में कोई आप सूत्र की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए कि फला सूत्र के द्वारा ऐसे हुआ, इस सूत्र के द्वारा ऐसे हुआ, नहीं। आप सीधी सी बात बताइए बच्चों को ताकि वो आसानी से समझ में आ जाए, और जब आसानी से आप समझे रहेंगे तो ही आपको आसानी से आप समझा पाएँगे। सीधा सीधा कॉन्सेप्ट है। तो आप जैसे बनता है, जैसे इसका निर्माण होता है, वैसे ही आप क्या करिए, इसको निर्मित कर दीजिए और बन जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, आप जैसे जैसे बना उतरा वैसे उतार दीजिए, सीधा सीधा बात है। तो ये नए शब्द का निर्माण हो गया। यहां पर जो आपको ध्यान देने योग्य बात है वह यह है कि यह इधर इस पद में भी क्या अ मिला, यही तो मैं बात कर रहा हूं कि इस पद में भी अ मिला और इस पद में भी अ मिला, अस्वर है, अस्वर है, यानी दोनों तरफ स्वर का ही मेल हो रहा है, यानी स्वर वर्णों का ही मिलन हो रहा है और एक नए शब्द का निर्माण हो रहा है। इसलिए इसे हम स्वरों के मेल से यह शब्द निर्मित हो रहे हैं, इसलिए इसे हम स्वर संधि के नाम से जानते हैं। पहला काम कि स्वर संधि में हमेशा दोनों तरफ स्वर का ही मेल होगा, चाहे जो स्वर मुलाकात करे। अब यहां पर देखिए, चाहे वह ह्रस्व स्वर हो या दीर्घ स्वर हो, कोई स्वर हो, उससे मतलब नहीं है, यहां आ भी आ सकता है। जैसे आप कोई अगर शब्द खगधन आश्रय खगाश्रय ले सकते हैं, रोम धन अवली रोमावली ले सकते हैं, तो कुछ भी आप कर सकते हैं, यहां कुछ भी आ सकता है, आ भी आ सकता है। अगर इधर ई है तो इधर भी बड़ी ई आ सकता है, इधर छोटी भी आ सकता है, कोई भी आवे। तो देखिए इसमें क्या होते हैं, इसमें आपको स्वर में हमेशा स्वरों का ही मेल होगा तो स्वर संधि होंगे। पहली बात क्लियर हुई। अब इन स्वरों का मेल कितने रूपों में हो रहा है यह देखना है। तो पहला काम करिए, इसकी परिभाषा आप निर्मित करिए। परिभाषा कैसे होगा? परिभाषा आप, मैंने कहा इसके पहले भी बताया कि परिभाषा आप निर्माण करना सीखिए। आप यही तो बताएंगे कि स्वर संधि में दोनों तरफ़ स्वरों का मेल होता है तो उसे हम स्वर संधि कहते हैं। एक साधारण सी परिभाषा, बिना क्लिष्टता का परिभाषा। दूसरी परिभाषा का निर्माण कर लीजिए, जहाँ पर दो शब्दों में प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण स्वर हो तथा द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण स्वर हो और इन स्वरों के मेल से जो नए शब्द का निर्माण हो रहा है उसे ही हम स्वर संधि कहते हैं, ऐसा भी आप कह सकते हैं। यानी स्वरों, तीसरी परिभाषा, स्वरों के मेल से उत्पन्न होने वाले विकार से निर्मित शब्द को हम क्या स्वर संधि कहते हैं, ऐसा भी आप कह सकते हैं। यानी कुल मिलाकर के आप जिसको जैसे भी परिभाषा निर्माण करना चाहें वैसे निर्माण कर सकते हैं, तो उसे हम स्वर संधि कहते हैं। अब ये जो स्वर है ना, इस स्वर को, स्वर तो अ और अ है नहीं, स्वर तो आपके ग्यारह स्वर होते हैं, तो इस ग्यारह स्वरों का मेल होगा। तो इन ग्यारह स्वरों का, यानी जो हमारे ग्यारह स्वर कितने प्रकार के होते हैं, स्वरों की संख्या कितनी होती है आपको पता है? स्वरों की संख्या ग्यारह होगी, ये तो आपको पता होगा कि स्वर ग्यारह होते हैं। और इन ग्यारह स्वरों को कितने भागों में विभाजित कर दिए, या समझिए ये स्वर संधि हो गया, ये स्वर संधि हो गया। अब इस स्वर संधि में ग्यारह स्वर आए, अब इस ग्यारह स्वर को कितने भागों में विभाजित किया गया, तो यानी ये स्वर संधि को कितने भागों में विभाजित किया, तो पाँच भागों में विभाजित किया जाता है। तो पूछा जाए अगर कि स्वर संधि कितने प्रकार की होती है, तो आप बताएँगे पाँच प्रकार की स्वर संधि होती है। ठीक है, कौन कौन सी होती है इसको जरा देख लिया जाए। यानी यहाँ पर आपके क्या आएँगे, स्वर संधि आएँगे। ठीक है, स्वर संधि। और स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? स्वर संधि के पाँच भेद आपके हो जाते हैं। कौन कौन से भेद होंगे आप ये देखिए। पहला, अगर हम पहले भेद की बात करें, उसे हम कहते हैं दीर्घ स्वर संधि। कौन सा है? दीर्घ स्वर संधि। ठीक है, दूसरा जो इसका भेद है गुण स्वर संधि, गुण स्वर संधि। तीसरा इसका कौन सा भेद है? वृद्धि स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि। चौथा इसका कौन सा भेद है? यण स्वर संधि, यण स्वर संधि। और इसका जो पांचवा भेद है, पांचवा भेद है वह कौन सा है? अयादि स्वर संधि है, अयादि स्वर संधि। यानी इसके पांच भेद हैं स्वर संधि के। आप ये देखिए, चूंकि स्वर ही संधि मैंने बताया तो सब में क्या है? स्वर लगा हुआ है। सब में क्या है? स्वर, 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 सब में स्वर लगा हुआ है। तो दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि और अयादि स्वर संधि, ये पांच प्रकार के स्वर के भेद होते हैं। यानी इन्हीं पांच प्रकारों में इन इस जो संख्या ग्यारह की है, ग्यारह स्वरों को, ग्यारह स्वर आपको पता है कौन कौन से स्वर होते हैं, ग्यारह आपको पता होगा। इतना तो क्योंकि सुपर टेट क्वालिफाई तो किए हैं तो इतना तो पता ही है। तो कौन कौन सा है? अ है, पता है, जान रहे हैं। आ है, ई है, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, यही आपके स्वर हैं। इनकी संख्या कितनी? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ये ग्यारह जो स्वर हैं, इन्हीं ग्यारह स्वरों को कितने भागों में विभाजित किया गया है? पांच भागों में इन्हीं ग्यारह स्वरों को विभाजित किया गया है। कितने भागों में? पांच भागों में विभाजित किया गया है। अब इस ग्यारह स्वरों को जब पांच भागों में विभाजित किया गया तो अलग-अलग नाम हो गए, अलग-अलग नाम हो गए तो अलग-अलग से मिलन होगा, लेकिन मिलन स्वरों का ही होगा, चाहे जिस भी रूप में हो, दोनों तरफ स्वर ही रहेंगे, व्यंजन नहीं आएंगे। इसलिए ही ये स्वर संधि हुए और इसलिए इनका अलग-अलग नाम हुआ, चूंकि जैसा मिलन होगा वैसा नाम होगा। ये तो है नहीं कि बस एक ही प्रकार से मिलन हो रहा है तो एक ही नाम होता। जैसे मान लीजिए आप हैं और अगर आपका मिलन कैसे हो रहा है तो जैसा मिलन होगा वैसा ही तो नाम होगा ना। अगर मान लीजिए कि आप मुझसे मिलते हैं और मिलते हैं, मुझसे पढ़े हुए हैं, तो आपका जो मेरा मिलन होगा वह एक छात्र के रूप में होगा, एक शिष्य के रूप में होगा।
और मेरा मिलन आपसे एक गुरु के रूप में होगा, एक शिक्षक के रूप में होगा। लेकिन अगर मैं अपने पिता से मिलता हूँ तो मैं एक बेटा के रूप में मिलूँगा, माँ से मिलता हूँ तो एक पुत्र के रूप में मिलूँगा, अगर बहन से मिलता हूँ तो एक भाई के रूप में मिलूँगा, पत्नी से मिलता हूँ तो पति के रूप में मिलूँगा। हैं हम, लेकिन हमारा मिलन का रूप कैसा है निर्भर ये करता है। तो मिलन का जैसा रूप होगा वैसा नाम हो जाएगा। व्यक्ति एक ही है, लेकिन भिन्न भिन्न रूपों में मिल रहा है तो भिन्न भिन्न नाम हो जा रहा है। तो यहाँ पर क्या है, आपके नाम अलग अलग हो जा रहे हैं। इसी मिलन को आपको देखना होता है, इसी मिलन को आपको जानना होता है। तो आज हम बात करते हैं, यानी हमने जो आपका मिलन का जो रूप होगा वह पहले दीर्घ के रूप में होगा। तो दीर्घ के रूप में होगा तो कैसे होगा, इसी को हम लोगों को देखना है। ठीक है, तो आइए, यानी स्वर संधि के पहले भेद पर हम बात करते हैं, दीर्घ स्वर संधि पर बात करते हैं। यानी दीर्घ स्वर संधि किसे कहते हैं, पहला परिभाषा, और दीर्घ स्वर संधि में हम कैसे पहचानेंगे कि यह दीर्घ स्वर संधि है, ये महत्वपूर्ण होता है, तो इसको देखा जाता है। यानी अगर हम ये कहें दीर्घ स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि, अब यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि में, दीर्घ स्वर संधि में इसका संस्कृत में एक सूत्र चलता है, अकह सवर्णे दीर्घ। अकह सवर्णे दीर्घ, ये सूत्र चलता है संस्कृत में। संस्कृत के में चौदह माहेश्वर सूत्र हैं, उन्हीं माहेश्वर सूत्रों के आधार पर यह निर्माण किया गया है। जब शंकर जी का तांडव नृत्य हो रहा था, उस नृत्य में शंकर जी ने चौदह बार डमरू बजाए थे। अगर मान लीजिए कभी आपसे पूछा जाता है कि शंकर जी ने तांडव नृत्य में कितनी बार डमरू बजाए, तो आप कभी जीएस के क्वेश्चन या कहीं भी आ सकता है, तो आप बताएँगे चौदह बार डमरू बजाए थे। जो डमरू होता है यह चौदह बार बजाए थे, और एक बार के बजाने से एक माहेश्वर सूत्र निकला था। महेश्वर किसको कहा जाता है? शंकर जी का ही नाम होता है। एक माहेश्वर सूत्र, यानी चौदह बार बजाए तो चौदह माहेश्वर सूत्र निकले। उन्हीं चौदह माहेश्वर सूत्रों पे पूरी की पूरी संस्कृत की प्रणाली आधारित है, पूरा संस्कृत व्याकरण आधारित है। उसी पर यह समझिए कि संस्कृत से हिंदी का निष्पन्नीकरण हुआ, हिंदी भी उसी पर आधारित है।
लेकिन संस्कृत की क्लिष्टता को देख करके हिंदी ने क्या किया, अपने में परिवर्तित किया, आसान अपने को किया, तो इसलिए संस्कृत से थोड़ी सी आसान हो जाती है। लेकिन पूर्णतः अगर पूछा चाहे वैज्ञानिक भाषा कौन है, तो वह संस्कृत है। क्लासिकल भाषा संस्कृत है, उन्नत भाषा संस्कृत है, देव भाषा संस्कृत है, देववाणी संस्कृत है, भाषाओं की जननी संस्कृत है। यानी संस्कृत से ही सभी का निष्पन्नीकरण होता है। तो यहाँ पर चौदह महेश्वर सूत्र, तो चूँकि संस्कृत की आवश्यकता आपको यहाँ पर नहीं है, हिंदी में नहीं है, संस्कृत की आवश्यकता है आप लोगों को, लेकिन वो संस्कृत वाले इसको चौदह महेश्वर सूत्र को जो अनिल मिश्रा सर हैं वो आपको डिटेल से बताएँगे। हम बताएँ, बताते लेकिन कोई मतलब नहीं निकलता, उनसे आप डिटेल से पढ़िएगा तो अच्छा रहेगा। संस्कृत में वो ऑलरेडी पढ़ाएँगे ही पढ़ाएँगे, अगर वो नहीं पढ़ाते और आपके syllabus में नहीं रहता संस्कृत तो मैं आपको बता देता। लेकिन आप ये जानिए दीर्घ स्वर संधि है, एक सूत्र क्या कहता है, अक प्रत्याहार होता है, एक अक प्रत्याहार एक अच प्रत्याहार होता है। मैं आपको थोड़ा बहुत बताते हुए चलता हूँ। अक प्रत्याहार के अंतर्गत अगर कोई सौ वर्ण यानी समान वर्ण आता है तो वो दीर्घ हो जाता है, ऐसा ये सूत्र कह रहा है। अब यहाँ पर देखिए कि आपको कैसे ये हटा दीजिए, प्रत्याहार हटाइए, क्योंकि अब प्रत्याहार बताने लगेंगे तो आपको प्रत्याहार ऑलरेडी आपको बताया जाएगा, या अगर इच्छा होगी तो हम ही बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। जब क्लास लिया जाएगा तो अगर आप लोग कहेंगे तो हम इस पर भी ले लेंगे, कोई ऐसा नहीं है। आप यहाँ पर देखिए दीर्घ स्वर संधि है, तो दीर्घ स्वर संधि में यह क्या हो रहा है, नाम ही क्या है, दीर्घ है। दीर्घ मतलब क्या होता है, बड़ा होता है। दीर्घ मतलब बड़ा, ये तो नाम ही है कि बड़ा बड़ा होगा। अब बड़ा कैसे हो रहा है, यहाँ पर मिलन क्या होगा, बड़ा कैसे स्वर का निर्माण हो रहा है, इसको आप देखिए। अगर मान लीजिए अ का मिलन, अ का मिलन किससे हो, अ से हो, तो क्या बनेगा? अ का मिलन अ से हो तो क्या आ बनेगा, ये तो क्लियर है। अगर अ का मिलन आ से हो तो क्या बनेगा, तभी भी यह आ ही बनेगा, ठीक। चलिए, आ का अगर मिलन आ से हो तब भी यह क्या बनेगा, आ ही बनेगा। ऐसा तो है नहीं कि यह चार लगा देंगे।
अगर आ का मिलन अ से होता है तभी भी ये क्या बनेगा? आ ही बनेगा। एक बात आपको ध्यान रखनी है, चाहे वह छोटा से छोटा स्वर मिले, यानी ह्रस्व स्वर से ह्रस्व स्वर मिले तभी भी दीर्घ बनेगा, ह्रस्व से दीर्घ स्वर मिले तभी भी दीर्घ, दीर्घ से दीर्घ स्वर मिले तभी भी दीर्घ, दीर्घ से ह्रस्व स्वर मिले तभी भी दीर्घ। यानी एनी हाउ, चाहे छोटा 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 बड़ा बड़ा छोटा कुछ भी स्वर मिलेगा तो दीर्घ का ही निर्माण करेगा, इसलिए ये दीर्घ स्वर संधि हो रहा है। इसलिए इसका नाम क्या हो रहा है? दीर्घ स्वर संधि हो रहा है। चलिए एक ने एक आप देखें, इसके दूसरे पॉइंट को देखिए। अगर मान लीजिए अ के अ आ हो गया, ई को ले लीजिए, ई का मेल ई से हो रहा है, यानी छोटी ई का छोटी ई से मिलन हो तो बड़ी ई का निर्माण होगा, ये तो वर्णमाला में आप जानते ही हैं। अगर छोटी ई का बड़ी ई से मिलन हो तभी भी बड़ी ई का ही निर्माण होगा। बड़ी ई का अगर बड़ी ई से मिलन हो तो ऐसा तो है नहीं कि आप बड़ी ई बनाएँगे तो ऐसे दो इसकी चुरकी निकाल देंगे, ऐसा तो है नहीं। इसमें क्या है, आपको एक ही बड़ी ई ही बनेगा। अगर बड़ी ई से छोटी ई मिलता है तभी भी यह क्या बनेगा, बड़ी ई ही बनेगा। यानी यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं कि मिलन चाहे ह्रस्व से या दीर्घ से हो, या ह्रस्व ह्रस्व या दीर्घ दीर्घ हो, किसमें परिवर्तित हो रहा है, दीर्घ स्वर में ही परिवर्तित यहाँ पर भी हो रहा है। ठीक है, तीसरी इसकी कंडीशन आती है, तीसरा कंडीशन ये कहता है कि अगर मान लीजिए ऊ का मिलन ऊ से हो, ऊ का मिलन ऊ से हो तो क्या बनेगा, बड़ा ऊ का निर्माण। छोटा ऊ का मिलन बड़ा ऊ से होता है तभी भी बड़ा ऊ का निर्माण। बड़ा ऊ का मिलन बड़ा ऊ से होता है तभी भी बड़ा ऊ का निर्माण, और बड़ा ऊ का मिलन छोटा ऊ से होता है तभी भी बड़ा ऊ का निर्माण होता है। यानी किसी भी कंडीशन में यह बड़ा ही बनेगा, यानी दीर्घ ही बनेगा। यहाँ हो रहा है, तो इसलिए यहाँ से भी सिद्ध होता है कि यह दीर्घ स्वर संधि यहाँ पर होता है। देखिए, इसके बाद एक आता है री का आता है, री को लेकर के आता है कि री का निर्माण, री से री का जब मिलन होता है तो तो री से री का जब मिलन होगा तो यह री का दीर्घ री का निर्माण होता है। क्या होता है? दीर्घ री का निर्माण होता है। लेकिन दीर्घ री कहां पर हैं? ये संस्कृत में होते हैं। कहां पर होते हैं? संस्कृत में दीर्घ री का प्रचलन होता है, लिखा जाता है। हिंदी में री री मिलेंगे तो री का ही निर्माण होगा, यानी री ही बनाएंगे। हिंदी में क्या होता है, मैंने बताया कहीं कहीं पर हिंदी ने अपने आप को क्या किया है, परिमार्जित किया है, संशोधन किया है, आसान किया है, सरल किया है। तो यहां पर हिंदी ने, यानी हिंदी के वैयाकरणों ने री री के मेल से केवल री का ही निर्माण करते हैं। कुछ ऐसे विद्वान होते हैं जो री को स्वर ही नहीं मानते हैं, तो हालांकि वो गलत है कि री को स्वर नहीं मानते, री स्वर ही है। लेकिन कुछ लोग ऐसा कहने का प्रयास करते हैं कि री स्वर नहीं है, लेकिन जो पूर्णतः गलत है, री आपके स्वर होते हैं। तो अगर हम देखें री री अगर मिलता है तो री का ही, यानी यहां पर ये दीर्घ री, हिंदी में दीर्घ री नौ बना करके यह री का ही निर्माण होता है। यानी आपकी ये चार कॉलम हैं, अ का, ई का, उ का और री का। अगर इनका किसी भी रूप में मिलन हो रहा है तो वह दीर्घ स्वर संधि का ही निर्माण होगा, यानी उसे हम दीर्घ स्वर संधि कहेंगे। अब बात आती है परिभाषा की। मैंने कहा परिभाषा बनाना आप स्वयं से सीखिए। परिभाषा, अब मान लीजिए हमको दीर्घ स्वर संधि की परिभाषा का निर्माण करना है, तो जरा आप निर्माण करिए, दीर्घ स्वर संधि की परिभाषा का निर्माण करिए। इसको थोड़ा सा हम छोटा कर दें तो आपके लिए आसान हो जाएगा। चलिए इसको यहां पर लाते हैं, दिखाई तो देगा ही। अब यहां पर देखिए, अगर हम ये कहें जहां पर ह्रस्व अथवा ह्रस्व स्वर का मिलन होता है और एक नए दीर्घ स्वर का निर्माण होता है तो उसे हम दीर्घ स्वर संधि कहेंगे, ऐसा भी हम कह सकते हैं। चलिए दूसरा हम परिभाषा क्या देख सकते हैं, जहां पर ह्रस्व अथवा दीर्घ स्वर का मिलन होता है और दीर्घ स्वर का ही निर्माण होता है उसे हम दीर्घ स्वर संधि कहते हैं। ऐसा कह सकते हैं जहां पर दीर्घ स्वर अथवा दीर्घ स्वर अथवा ह्रस्व स्वर का मिलन होता है वहां पर भी दीर्घ स्वर संधि का निर्माण होता है, उसे हम दीर्घ स्वर संधि कहते हैं। ऐसा कह सकते हैं, ओवरऑल कह सकते हैं। लेकिन आपको एक परिभाषा में ढालना है तो ऐसा परिभाषा दीजिए कि सभी एक ही में आ जाए। तो आप क्या लिख सकते हैं, जब ह्रस्व अथवा दीर्घ स्वर से क्या लिखेंगे? जब हरस्व, हरस्व मतलब छोटा, हरस्व अथवा दीर्घ स्वर का, दीर्घ स्वर का मिलन किससे होता है? हरस्व अथवा दीर्घ स्वर से होता है, हरस्व अथवा दीर्घ स्वर से होता है, तो इस मिलन से होने वाला विकार, विकार मतलब परिवर्तन, जो किताबों में विकार लिखा जाता है, विकार का मतलब होता है परिवर्तन, होने वाला परिवर्तन दीर्घ स्वर में ही होता है, दीर्घ स्वर में ही होता है, तो उसे हम दीर्घ स्वर संधि के नाम से जानते हैं। यानी चाहे ह्रस्व स्वर मिले या दीर्घ स्वर का मेल ह्रस्व से हो या दीर्घ स्वर से हो, यहां देखिए ह्रस्व का मेल ह्रस्व से अथवा ह्रस्व का मेल दीर्घ से अथवा दीर्घ का मेल दीर्घ से अथवा दीर्घ का मेल ह्रस्व से, किसी से, चाहे इसमें देख लीजिए चाहे इसमें देख लीजिए, किसी में देख लीजिए, अगर होता है तो उसे हम दीर्घ स्वर संधि कहते हैं। सामान्य सी परिभाषा, जब ह्रस्व अथवा दीर्घ स्वर का मेल ह्रस्व अथवा दीर्घ स्वर से होता है तो होने वाला परिवर्तन दीर्घ स्वर में ही होता है, तो उसे हम दीर्घ स्वर संधि के नाम से जानते हैं। ऐसा आप लिख देंगे। परिभाषा जो भी लिखिए सब परिभाषाएं ठीक हैं, बस समझा दीजिए कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। अगर लिखने के लिए आता है या समझाने के लिए आता है तो आपको समझाने के लिए आएगा, तो बच्चों को जब जाएंगे समझाने के लिए तो आप उनको समझा दीजिए, किसी भी एंगल से समझा दीजिए, और जब बच्चा समझ में आ जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा, तो आप बच्चे को समझा ले जाएंगे। तो यहां पर यह क्या हो गया, दीर्घ स्वर संधि की परिभाषा हो गया। उदाहरण से स्पष्ट कर लीजिए, उदाहरण को थोड़ा सा देख लिया जाए कि कौन से उदाहरण आते हैं। कुछ उदाहरण पर बात किया जाए तो और ज्यादा आपका क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने कहा कि अगर मान लीजिए लिखा गया है खग धन आश्रय लिखा गया है, क्या लिखा गया है? खग धन आश्रय लिखा गया है। देखिए, मेरा अपना मानना है कि अगर किसी को जोड़ना आ जाता है तो खंडन करना अपने आप आ जाता है। तो पहला महत्वपूर्ण होता है जोड़ना, और यह मैं जरूर कह सकता हूं कि अगर जोड़ लेते हैं और जोड़ना मैं सिखा दे रहा हूं तो खंडन करना आपको आ जाएगा। अभी तो शुरुआत हो रहा है।
और मैं आपको शब्द दूँगा, आप स्वयं क्लास में जब मैं लेता हूँ तो बच्चे पहले शुरू में हेजिटेट करते हैं, इसके बाद मैं क्लास में कभी अपने से खंडन नहीं करता हूँ। क्लास में मैं शब्द देता हूँ, आपसे खंडन पूछता हूँ, आप स्वयं खंडन करके मुझे बताते हैं। तो अगर मान लीजिए कि खग धन आश्रय है, अब इसमें क्या हुआ, मैंने बताया कि इसका अंतिम वर्ण मिलेगा, तो इसका अंतिम वर्ण क्या मिलेगा, अ मिलेगा, यही तो है। बच क्या जाएगा, ख बच जाएगा, ग बच जाएगा, ग के नीचे हलंत लगा दीजिए, यही तो बचेगा। ग में से अ निकलेगा इसका अंतिम वर्ण। चलिए, धन क्या हो गया, इधर क्या मिल गया, आ मिल गया, यही तो मिला इसका अंतिम। जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो, इसके पहले वाली फ़र्स्ट पार्ट में देख लीजिएगा, तभी समझ में आ जाएगा, क्योंकि फ़र्स्ट पार्ट नहीं देखेंगे तो हो सकता है आपको यह न समझ में आवे जो मैं बता रहा हूँ। वहाँ मैं बताया हूँ कि यह कैसे मिलन हो रहा है। आ यहाँ से मिल गया, ये श्रय बच गया, तो श्रय को यहाँ उतार लीजिए, जैसा बचा वैसा उतार दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए, यह अ और आ मिलकर के किसका निर्माण कर रहा है। अभी जस्ट इसके पहले मैंने आपको बताया है कि अ और आ मिलकर के किसका निर्माण कर रहा है, यह आ का ही निर्माण कर रहा है। मैंने बताया है, हर एक रूप में बताया है, चाहे जैसे भी हो। तो यहाँ पर जो है यह अ और आ मिलकर के किसका, आ का निर्माण कर रहा है, अ और आ मिलकर के आ का ही निर्माण कर रहा है, यानी यहाँ पर क्या, आ का निर्माण कर रहा है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से उतारिए, यहाँ से आप ख उतारिए, ग में क्या करेंगे, आ को जोड़ देंगे, तो ग में आ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, गा हो जाएगा, क्योंकि ये व्यंजन है, ये स्वर है, व्यंजन और स्वर जब मिलते हैं तो पूर्ण व्यंजन बना देते हैं, गा हो जाएगा। ये श्रय उतार दीजिए और ये हो गया खगाश्रय हो गया। खग मतलब पक्षी, आश्रय मतलब उसका जो आवास होता है, आसरा होता है, खग को आश्रय देने वाला खगाश्रय हो जाता है। यानी खग जहाँ पर खग धन आश्रय क्या मिलेगा, यह शब्द क्या बनेगा, एक नया शब्द बन जाएगा, खगाश्रय बन जाएगा। खगाश्रय यानी जहाँ पर खग का, पक्षी का आश्रय हो, उसे हम खगाश्रय कहते हैं।
तो ये क्या हो गया, एक नए सीधा, मैंने बताया कुछ भी करना नहीं है, आपको सीधा सीधा जोड़ देना है। अगर आप जोड़ने में माहिर हैं तो आप निश्चित तौर पे जानिएगा तो आप संधि आपके लिए कठिन नहीं होगी। चलिए, अगर मान लीजिए कि मैं कहता हूं कि हो सकता है कि आपको ना आता हो, मान लेता हूं। चलिए एक शब्द मैं लेता हूं, जरा इसको देखा जाता है मकराकृति ले लेते हैं, ठीक है, मकराकृति एक शब्द यहां पर हम लेते हैं। अब ये बताइए हमको कि मैं हमेशा ये नहीं सोचता हूं कि आपको कोई आसान शब्द लिया जाए, देवालय विद्यालय वाला शब्द ना लिया जाए, क्योंकि इसके आप सुनते सुनते आपके कान पक गए होंगे कि जहां आप देखिए वहां पर विद्याधनालय विद्यालय, देवधनालय देवालय ऐसा भी लिया जाता है। नए शब्द, कुछ भी शब्द आप लीजिए, लेकिन आप उसको तोड़ना मरोड़ना सब कुछ जानिए। अब इसमें तोड़ क्या सकते हैं आप, क्या क्या कर सकते हैं। अभी मेरे सामने आप रहते, जैसे लाइव क्लास अगर ये रहता तो आप स्वयं बताते। अब चाहे इसमें क्या बनाएंगे आप, आप जो है इसको ऑप्शन क्या बना सकते हैं। चलिए आपके ऑप्शन आप कभी भी देखिएगा, जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका जरा ऑप्शन देखिएगा, बड़ा दूर दूर के ऑप्शन रहते हैं। क्या हो सकता है, मक धन राकृति बन सकता है। चलिए बी ऑप्शन बना लीजिए, क्या बना सकते हैं, मकरा धन कृति बना सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। सी ऑप्शन क्या बना सकते हैं, मकर, मकर धन आकृति बना सकते हैं, ठीक है। डी ऑप्शन क्या बना सकते हैं, मकर धन आकृति बना सकते हैं। कुछ भी बनाइए, ऐसे ही तो दिया रहेगा कि आपको चार विकल्प दिया रहेगा। आप हमको बताइए कि मुझे नहीं पता है कि इसका क्या होता है, विच्छेद का हो क्या होगा, हमको नहीं पता है, मान लेते हैं।
आप स्वयं बताइए कि यह टूटेगा कहां से, पहले इसको आप निर्धारित करिए। तो जहां से दीर्घ हो रहा है वहीं से टूटेगा, यह तो पहला आप क्लियर हो जाइए कि जहां से दीर्घ होगा वहीं से क्या होगा, यह खंडित होगा। दीर्घ कहां से हो रहा है, दीर्घ कहां पर हो रहा है, रा पर। तो एक बात तो क्लियर है कि खंडित यहीं से होगा, जो कि दीर्घ स्वर संधि है। आ की मात्रा दीर्घ हमेशा बन रहा है, चाहे आ में बने, चाहे ई में बने, चाहे ऊ में बने, किसी में बने। तो जहां पर दीर्घ हो रहा है वहीं से टूटेगा। तो वहीं से जब टूटेगा तो वहीं से आपको तोड़ना भी है, दीर्घ है नहीं भी है तभी भी आप इसको तोड़िए। तो मक धन राकृति क्या होगा? मख भी कोई शब्द नहीं है। मैंने कहा कि दोनों के शब्द के अर्थ होने चाहिए, नहीं पता है, हो सकता है आपको नहीं पता हो, आप कहेंगे सर कितने मैं शब्द का अर्थ पता करूं, नहीं पता है, छोड़ दीजिए। जो सामान्य रूप में आप सुने हैं वो तो पता होगा ना। मक कोई शब्द नहीं है, राकृति कोई शब्द नहीं, ये शब्द है भी नहीं। अगर शब्द होता भी तो मक धन राकृति मकराकृति हम बना देते हैं, तो इसमें संधि कहां हो रहा है, कुछ परिवर्तन हो रहा है, कुछ परिवर्तन हो ही नहीं रहा है। ये तो मक धन राकृत ऐसे जोड़ दे रहे हैं आप, कुछ परिवर्तन। और संधि में क्या होता है, परिवर्तन होता है, विकार उत्पन्न होता है। ये मैंने आपको बताया है कि वर्णों का मेल होता है, शब्द के वर्णों का मेल होता है तो उसमें विकार उत्पन्न होता है, परिवर्तन होता है, कुछ न कुछ परिवर्तन होगा। ये नहीं है कि इधर का शब्द इधर बस उसी को मिला दीजिए, ऐसा नहीं होने वाला है। ये समास नहीं है, ये संधि है। तो संधि में हमेशा इसके बीच में कुछ न कुछ परिवर्तन होगा, यहां हो ही नहीं रहा है, खत्म इनकी कहानी। मकराधन कृति, मान लीजिए कृत्य होती है तो मकरा तो शब्द नहीं होता है, लेकिन मान लेते हैं मकर शब्द होता है, लेकिन मकरा मान लेते हैं, मकराधन कृति मान लेते हैं, लेकिन क्या इसमें कोई संधि हो रही है, कोई परिवर्तन हो रहा है? कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, कोई विकार उत्पन्न हो नहीं, नहीं हो रहा है। यह भी वैसे है, सीधा का सीधा कर दिया गया, खत्म इनकी कहानी। मकर शब्द होता है लेकिन आकृति शब्द नहीं होता है, आकृति शब्द होती है। शब्द इतना तो आप जानते होंगे, ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि आपको कुछ आता ही नहीं हो। तो मकर है, आकृति शब्द नहीं है, यानी ये भी खत्म हो जाएंगे। अब बचे क्या, मकर धन आकृत, यानी ये बचा। अब इसी को थोड़ा सा देख लिया जाए क्या बन जाता है। अगर बन जाता है तो ठीक है, नहीं बनता है तो कोई बात नहीं। यहां पर यहाँ पर देखिए, मकर है। यहाँ से मैं थोड़ा यहाँ पर लिख देता हूँ तो आसान हो जाएगा आपको समझाने में। मकर धन आकृति, ठीक है, आकृति है। यहाँ से क्या मिल जाएगा? अ मिल जाएगा, धन। यहाँ से क्या मिल जाएगा? आ मिल जाएगा। यहाँ बचा क्या? जो बचा उसको उतार लीजिए, म, क और र में से अ निकल गया तो ये आधा र बच गया, ठीक है। आ आकृति है तो आ यहाँ निकल गया तो बचेगा क्या? कृति बचा। कृति को यहाँ उतार लीजिए। यह अ और आ मिलकर के किसका निर्माण कर रहा है? आ का ही निर्माण कर रहा है, कर रहा है। इसको देखिए, म को उतारिए, क को उतारिए, आधा र है, ये स्वर है। अगर अर्ध व्यंजन के बाद कोई स्वर आ जाएगा तो मात्रा में परिवर्तित हो जाता है, इतना पता होगा, नहीं पता होगा तो पुनः हम बताएँगे आपको। अगर किसी व्यंजन के व्यंजन के बाद कोई अगर स्वर आता है तो वह स्वर न होकर के मात्रा में परिवर्तित हो जाता है, सीधा जानिए। आप र के साथ जब आ आ जाएगा तो यह रा हो जाएगा, र धन आ मिलकर के रा होता है। यह क्या है? क्री है और ती ऐसे उतार दीजिए, मकराकृति हो जाएगा। यानी आकृति कैसे हुए? मकर की तरह हुई, यानी मगर की तरह आकृति को हम क्या कहते हैं? मकराकृति कहते हैं, ठीक है। तो ये शब्द क्या हो जाएगा? मकराकृति हो जाएगा, ठीक है, मकराकृति हो जाएगा। यानी शब्द का क्या निर्माण हो गया? मकराकृति हो गया। तो आप जो है, मैंने कहा कि आप यहाँ पर जोड़ सकते हैं, जोड़ करके यहाँ मैंने बताया कि मकराकृति है और ये मकराकृति का निर्माण हो गया है। तो सीधा सीधा मेरा कहना यह है कि आपको जो भी निर्माण आप करते हैं वह निर्माण आप आसानी से करिए। क्यों इतना टेक्निकल में जाते हैं, क्यों आप तमाम फार्मूले के चक्कर में पड़ते हैं? आप सीधा जब मिलन हो रहा है, एक तो वैसे इतना जटिल अभी बहुत सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, उन सब्जेक्टों में अगर ऐसे ही फार्मूला अगर मिलता रहे तो फिर आपके खत्म हो जाएँगे। आसान तरीके से समझने समझने के रूप में, समझाने के रूप में आसान तरीके से आप समझिए और आसान तरीके से बनाइए, अभ्यास करिए। Practice makes a perfect man. अभ्यास बिन अभ्यास विषम विद्या, बिना अभ्यास के विद्या विष के समान हो जाती है। तो आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बाकी मेरे साथ आपको चलना पड़ेगा। सारी बातें और भी, चूँकि आज आ, वीडियो काफी लंबी हो जाएगी, नहीं तो और भी तमाम उदाहरण हैं आपको। ध्वंस धन अवशेष, ध्वंसावशेष हो गया, दाव धन अलन दावानल हो गया, बहुत सारे ऐसे शब्द आपको मिलेंगे कि जो आपको बताया जाएगा और इसका खंडित किया जाएगा, शब्द भी दिया जाएगा, खंडन भी बताया जाएगा, जोड़ने के तरीकों पर भी बात किया जाएगा, आदि आदि मुद्दों पर बात किया जाएगा। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट इसी के पार्ट में अभी अ वाला ही केवल हुआ है और आ का हुआ है, अभी ई यू वजह है, उसको भी थोड़ा सा देख लिया जाएगा तो आगे बढ़ा जाएगा। ठीक, तो तब तक के लिए आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं और ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद। जय हिंद।